नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं डीके मिश्रा, आप सभी का अपने एजुकेशनल चैनल Evilmaths पे स्वागत है। हम लोग आज से class 9 का सीरीज स्टार्ट करने वाले। class 9 का जो maths का आपकी बुक है NCERT को पूरा सॉल्व करेंगे। तो class 9 के सभी स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स हैं class 9 पे पढ़ रहे हैं, उनके लिए ये टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट है, या सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो class 9 का कोई भी टॉपिक्स पढ़ना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं, उन सभी के लिए ये पूरा का पूरा लेक्चर फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। इस लेक्चर का कोई कॉस्ट नहीं है, कोई पे नहीं करना है। तो हम लोग class 9 का मैथमेटिक्स साथ में साइंस दोनों को डिस्कस करेंगे। बट ये क्लास जो है ये मैथमेटिक्स की क्लास है, और चैनल पे ही आपको फिजिक्स की मतलब सॉरी साइंस की भी मिल जाएगी। साइंस का पूरा का पूरा सिलेबस आपको मिल जाएगा। तो हम लोग आज से स्टार्ट कर रहे हैं class 9 को। class 9 का सबसे पहला चैप्टर आपका number system है। तो हम लोग class 9 के number system का फुल कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं। फुल कोर्स का सेंस ये है यहाँ पे कि हम टोटल का टोटल जितना भी आपका सिलेबस है class 9 का, ये पूरे मैथमेटिक्स को सॉल्व करेंगे। पर्टिकुलर आपकी थ्योरी से लेके, जितना एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन और एग्जाम के पर्पज से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या कुछ नए तरीके, इन सभी चीजों को हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। देखिए, सबसे पहला टॉपिक हमारा जो है यहाँ पे नंबर। सबसे पहला टॉपिक हमारा क्या है? नंबर। अब नंबर के बारे में अगर हम बात करें तो बेसिकली नंबर जो है, a number is a mathematical value. Number क्या है? एक मैथमेटिकल वैल्यू है यूज्ड फॉर काउंटिंग और मेजरिंग और लेवलिंग ऑब्जेक्ट। बेसिकली अगर आप को हिस्ट्री से रिलेट करें, इसके मैथमेटिक्स की हिस्ट्री से रिलेट करें, तो पहले जो मैथमेटिक्स हुआ करती थी, जो गणित हुआ करती थी, वो टोटल डिपेंड ऑन लेवल पे थी। जैसे कुछ साक्ष्य मिलते हैं कि बंडलिंग करके रखा जाता है था किसी को, जैसे लकड़ियों का बंडल ले लिया जाता था, इनको क्या किया, बंडल कर दिया जाता था। ठीक है, तो इनका एक लेवल स्ट्रक्चर था कि वो काउंट कर लेते थे कितने कितने चीजें हैं, कितने सामान हैं, कितने थिंग्स हमारे पास रखे हुए हैं, ये बंडलिंग की बस। That means जो नंबर का इजाद हुआ, जो नंबर डेवलप हुआ, वो टोटल क्या है, एक मेजरिंग क्वांटिटी है, एक लेवलिंग ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट का लेवल करने का जो तरीका है वही नंबर है हमारा। अब इसे हम लोग बोलते हैं एक या 1 2 3 4 5 6 ऐसा कुछ बोलते हैं। तो 1 का मतलब क्या हुआ, आपके पास जो भी ऑब्जेक्ट है तो 1 ऑब्जेक्ट है, मतलब केवल सिंगल है।
2 का मतलब हमारे पास कितने, दो ऑब्जेक्ट हैं, एक के अलावा एक और एक, दो ऑब्जेक्ट हमारे पास है इस तरह से। 3 का मतलब होता है हमारे पास तीन ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, ठीक है। तो यही काम पहले के टाइम में बंडल के फॉर्मेट में किया जाता था, या किसी जगह लाइन, या जिसको हम बोलते हैं चिन्ह खींच देना, लाइन खींच देना, इस फॉर्मेट में किया जाता था, ठीक है। तो ये जो आपका नंबर है, number is a mathematical value. Number एक मैथमेटिकल वैल्यू जिसका यूज हम किसी चीज को काउंट करने में, किसी चीज को मेजर करने में, या किसी ऑब्जेक्ट को लेबल करने में यूज करते हैं, ठीक है। ये चीजें समझ में आ रही हैं? क्या करते हैं, किसी ऑब्जेक्ट को हम लेबल करने में यूज करते हैं या उसकी लेबलिंग करने में यूज करते हैं। लेबल का मतलब वो जो बराबर करने वाला लेबल नहीं, लेबल करने का मतलब उसका हम क्या करते हैं, सिग्निफाई करते हैं ये चीजें यही है, उसकी लेबलिंग करते हैं क्वांटिटी के बारे में। क्लियर है आपको नंबर समझ में? आगे बढ़ते हैं। बहरहाल इससे हमको बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करना इस टॉपिक, इस पॉइंट पे, नंबर के पॉइंट पे। बेसिकली जो हमको सॉल्व पढ़ना है, नंबर के टाइप्स के बारे में हमको पढ़ना है। नंबर के टाइप्स क्या होते हैं, नंबर का यूजेस क्या है, किस तरह से क्वेश्चंस हमारे आते हैं, किस तरह हमारी एक्सरसाइज में है, इस पे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, main topic, type of numbers. Number का टाइप। सबसे पहला नंबर हमारा होता है नेचुरल नंबर। कौन सा number? Natural number. Natural number को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एन से रिप्रेजेंट करते हैं। नेचुरल नंबर को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एन से रिप्रेजेंट करते हैं। और इसकी काउंटिंग कहां से शुरू होती है? 1 1 2 3 4 5 6, इस तरह से मतलब अनंत तक चली जाती है, हम इसको जानते नहीं कहां तक जा रही है। That means natural number हमारा क्या है, एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, 1 2 3 4 से सो होता है, स्टार्ट होता है। सेकंड नंबर हमारा क्या है? Whole number. Whole number हमारा क्या है? होल नंबर ऐसा नंबर जो नेचुरल नंबर के साथ किसको इन्वॉल्व कर दिया जाता है? जीरो को इन्वॉल्व कर दिया जाता है। नेचुरल नंबर के साथ किसको इन्वॉल्व कर दिया जाता है? जीरो को जब हम इन्वॉल्व कर देते हैं तो वो नंबर क्या हो जाता है? होल नंबर हो जाता है, ठीक है। इंटीजर नंबर, इंटीजर नंबर को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये जितना पॉजिटिव की तरफ होता है उतना ही नेगेटिव, मतलब that means ये जीरो के बाद पॉजिटिव 1 2 3 4 सो ऑन, और negative 1 negative 2 negative 3 so on, इस तरह से होता है। That means ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों डायरेक्शन में रन करता है, तो वो नंबर क्या होते हैं आपके? इंटीजर नंबर होते हैं, ठीक है। अभी हम आपको बेसिकली बता रहे हैं, आगे हम इसको डिफाइन भी करेंगे कि नेचुरल नंबर क्या होता है, होल नंबर क्या होता है, इंटीजर नंबर क्या होता है, कब हम इनको इंटीजर नंबर बोलेंगे, कब अगला हमारा rational numbers है, कब rational numbers बोलेंगे। तो नेक्स्ट पार्ट हमारा क्या है? Rational number. Rational number को हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं।
रेशनल नंबर को क्या करते हैं हम? Q से रिप्रेजेंट करते हैं। Q क्या होता है? जो P अपान Q के फॉर्म में लिखा गया होता है। किसके फॉर्म में लिखा गया होता है? P अपान Q के फॉर्मेट में लिखा गया होता है, where P and Q are integer and Q is not equal to 0। जहां पे P और Q दो के दोनों कहां से बिलोंग कर रहे होते हैं? Z से बिलोंग कर रहे होते हैं। किससे बिलोंग कर रहे होते हैं? इंटीजर से बिलोंग कर रहे होते हैं। इंटीजर आपका क्या है? Z है, तो Z से बिलोंग कर रहे होते हैं। उसके साथ साथ शर्त है कि Q does not equal to 0, Q 0 नहीं होना चाहिए। अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो उस नंबर को हम क्या बोलते हैं? रेशनल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं ऐसी सिचुएशन को हम? रेशनल नंबर बोलते हैं। डन, इतनी बातें। अगला पॉइंट हमारा है irrational number. अगला पॉइंट हमारा क्या है? Irrational number. Irrational number के बारे में क्या बोला गया? Which can not be represented are rational number. जो रेशनल नंबर्स नहीं होते वो सभी नंबर क्या हो जाते हैं? इरेशनल नंबर होते हैं। जिसको हम रेशनल नंबर के फॉर्मेट में नहीं रिप्रेजेंट कर सकते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? इरेशनल नंबर्स कहते हैं। अब इसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे कि आपका rational number, irrational number, rational number को हम p अपान q के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं और ऐसा कौन सा नंबर जिनको हम p अपान q के फॉर्म में नहीं रिप्रेजेंट कर सकते और इन सारी कंडीशन को फुलफिल नहीं कर सकता है, वो कौन से नंबर होंगे, ठीक है। और जो ऐसे नंबर होंगे उन्हीं को हम क्या बोलेंगे? Irrational number. तो सबसे पहले हम डिस्कस किसको करने वाले हैं? नेचुरल नंबर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। नेचुरल नंबर होता क्या है, नेचुरल नंबर की डेफिनेशन क्या है, नेचुरल नंबर स्टार्ट कहाँ से होता है, इसका एंडिंग क्राइटेरिया क्या है, इसकी प्रॉपर्टीज क्या है, ये सारी चीजें। डन। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं। <coughs> अगला नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर क्या होता है? अब ध्यान से समझो, all the number starting from 1, जो नंबर कहां से स्टार्ट होता है? 1 से स्टार्ट हो। कहां से स्टार्ट हो जाए? 1 से स्टार्ट हो जाए टिल इनफाइनाइटली या इन्फिनिटी। कहां तक जाए? इन्फिनिटी तक जाए। आर नेचुरल नंबर, उनको हम क्या बोलते हैं? Natural number such that 1 2 3 4 5 6 so on infinity. ऐसा नंबर जो कहां से शुरू हो? 1 से शुरू हो और कहां तक चला जाए? इन्फिनिटी की तरफ मूव कर जाए। किसकी तरफ मूव कर जाए? इन्फिनिटी की तरफ मूव कर जाए। ऐसे नंबर को हम क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर बोलते हैं। ऐसे नंबर को क्या बोलते हैं? नेचुरल नंबर बोलते हैं। आगे, these numbers lie on the right side of the number line and are positive. और ये क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं। अब बात आती है कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं? Lie on the right side of the number line. अब सबसे पहले हम समझते हैं नंबर लाइन क्या होता है। नंबर लाइन एक आपका रिप्रेजेंटिंग लाइन होता है, हम मान लेते हैं यहाँ पे जीरो है, बट नेचुरल नंबर में जीरो इन्वॉल्व नहीं होता है। ये मान लेते हैं सेंटर पॉइंट या ओ मान लेते हैं, इसको जीरो ना मान के क्या मान लेते हैं, वन ओ मान लेते हैं। ये हमारा सेंटर पॉइंट है। तो ये नंबर लाइन पे हमेशा राइट साइड में ही रिप्रेजेंट किया जाता है। किस साइड में रिप्रेजेंट किया जाता है? राइट साइड में, मतलब यहाँ पे 1 2 3 4 5 इस तरह से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये जो आपके पास फिगर बना हुआ है, इस पे आप देखिए नेचुरल नंबर ये पूरा का पूरा 1 2 3 4 5 6 7 8 सो ऑन इस तरह से आगे बढ़ जाएगा ये। ठीक है, तो the natural number are the counting number और पॉजिटिव इंटीजर। नेचुरल नंबर जो होते हैं वो क्या होते हैं? काउंटिंग नंबर होते हैं या फिर पॉजिटिव इंटीजर। काउंटिंग नंबर और पॉजिटिव, या काउंटिंग नंबर बोल सकते हो या पॉजिटिव इंटीजर्स बोल सकते हो, वो सब क्या होते हैं? नेचुरल नंबर होते हैं। ठीक है, अब बात आती है natural number. There are two type of numbers, there are two type of numbers, मतलब ये नेचुरल नंबर्स की बात हो रही है। There are two type of number मतलब two type of natural number. पहला कौन सा? Odd numbers. कौन सा नंबर होता है? ऑड नंबर होता है। दूसरा इवन नंबर। हम बात करेंगे कि ऑड नंबर क्या होता है, इवन नंबर क्या होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम समझें, हमने देखो नंबर लिखा 1 2 3 4 5 6 7 8 सो ऑन, इस तरह से मैंने लिख दिया। डन। इस तरह से हमने लिखा, तो इसको हम क्या बोलेंगे? ये तो हमारे नंबर हो गए। अब इन नंबर में हम ऑड किसको बोलेंगे, इवन किसको बोलेंगे। ठीक है, देखिए जैसे मैंने लिखा 1 2 3 4 5 6 7 8 सो ऑन आगे बढ़ गया मैं। ठीक, अब इसमें हमको बताना है कौन सा नंबर ऑड होगा और कौन सा नंबर इवन होगा। ठीक है, कौन सा नंबर इवन है। इवन की बात अगर हम करें, इवन की बात हम करें, 2 और multiple of 2, multiple of 2, 2 या 2 का जो भी मल्टीपल होता है, 2 या 2 का जो भी मल्टीपल होता है, वो सभी के सभी नंबर क्या होते हैं? इवन नंबर होते हैं। कौन से नंबर होते हैं? Even number. That means अगर हम इवन नंबर की बात करेंगे तो कौन होंगे? 2 होगा, 4 होगा, 6, 8, 10, 12, इस तरह से जितने भी नंबर मिलेंगे आपको, जितने भी नंबर हमको मिलते जाएंगे, सबके सब क्या हो जाएंगे? इवन नंबर होंगे। और इसके अलावा जितने भी नंबर बचेंगे वो क्या हो जाएंगे? ऑड नंबर हो जाएंगे। That means odd number में 1, 3, 5, 7, 9, 11 इस तरह के सभी नंबर मिल जाएंगे।
बातें समझ में आ रही है कि इवन नंबर क्या होगा, ऑड नंबर क्या होगा। इवन नंबर ऐसे नंबर होंगे जो दो या दो के मल्टीपल होंगे, ठीक है। ऑड नंबर ऐसे नंबर होंगे जो टू इनसे बचेंगे, मतलब टू या टू के मल्टीपल नहीं होंगे। ऐसे नंबर्स हमारे क्या हो जाएंगे, ऑड नंबर हो जाएंगे। क्लियर बातें समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे, चलिए अगले टॉपिक पढ़ते हैं। अगला टॉपिक हमारा था, अगला पार्टीशन था हमारा होल नंबर। होल नंबर क्या होता है, क्या लिखा गया, all the numbers starting from zero, starting from zero till infinity are whole number such as 0 1 2 3 4 so on infinity. These number lie on the right side of the number line from 0 and are positive. ध्यान से समझो, अगर हम इसके जस्ट पहले की बात करें, जस्ट नेचुरल नंबर की बात करें, तो यहाँ पे स्मॉलेस्ट अगर नेचुरल नंबर की कोई बात करता है, अगर हम स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर की बात करते हैं तो कौन होगा, स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर 1 होता है। स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर आपका कौन हो जाएगा, 1 हो जाएगा। बट अगर कोई लार्जेस्ट नेचुरल नंबर की बात करें, लार्जेस्ट नेचुरल नंबर की बात करें तो हम उसके बारे में नहीं बता सकते, not define, उसको हम डिफाइन नहीं कर सकते। That means अगर नेचुरल नंबर के सबसे छोटे नंबर की कोई बात करता है तो कौन होता है, 1 होता है। बट उसके लार्जेस्ट नंबर की अगर कोई बात करता है तो उसको हम डिफाइन नहीं कर सकते कि बड़ा सा बड़ा नंबर कौन हो सकता है जो नेचुरल नंबर होगा। क्लियर है बातें? तो यही इसी के क्रम में होल नंबर की अगर बात करें तो all the numbers starting from 0। अब देखो नेचुरल नंबर कहां से स्टार्ट हो रहा है, 1 2 3 4 5 6 यहां से स्टार्ट हो रहा था। बट होल नंबर में एक और एक्स्ट्रा ऐड हो जाता, कौन, 0। मतलब ऐसा नंबर जो 0 से स्टार्ट होता है, ऐसे नंबर को हम कौन सा नंबर बोलते हैं, होल नंबर बोलते हैं। ये नंबर भी नंबर लाइन पे ध्यान से देखो तो ये नंबर भी नंबर लाइन पे कहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहे हैं, नंबर लाइन पे राइट साइड में ही रिप्रेजेंट हो रहे हैं ना, राइट साइड में ही रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं। बट इनकी स्टार्टिंग कहां से हो रही है, 0 से हो रही है। कहां से हो रही है, 0 से हो रही है। यही नेचुरल नंबर कहां से स्टार्ट हो रहा था, 1 से स्टार्ट हो रहा था, यहां से नेचुरल नंबर स्टार्ट हो रहा था और ये 0 से हमारा क्या स्टार्ट हो रहा, whole number start. That means अगर होल नंबर की बात करें तो होल नंबर स्टार्ट कहां से होता है, 0 से स्टार्ट होता है। कहां से स्टार्ट होता है, 0 से स्टार्ट होता है। That means अगर स्मॉलेस्ट की बात करें, यहाँ पे स्मॉलेस्ट की बात करें, स्मॉलेस्ट होल नंबर जो होगा, स्मॉलेस्ट होल नंबर जो होगा वो कौन होगा? जीरो होगा। स्मॉलेस्ट होल नंबर जो होगा आपका क्या होगा? जीरो होगा। बट यहां पर भी अगर हम लार्जेस्ट की बात करें, अगर यहां पर भी हम लार्जेस्ट की बात करें तो हम उसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं। लार्जेस्ट की भी बात अगर हम करते हैं तो लार्जेस्ट होल नंबर को भी हम डिफाइन नहीं कर सकते। स्मॉलेस्ट होल नंबर को हम फाइंड कर सकते हैं। स्मॉलेस्ट होल नंबर कौन होता है? जीरो होता है। बट लार्जेस्ट होल नंबर कौन होगा इसको हम कंफर्म नहीं कर सकते। क्लियर है बातें? तो होल नंबर क्या होते हैं? All the numbers starting from zero till infinity, zero से स्टार्ट होकर इंफिनिटी तक जाता है वो नंबर आपका कौन सा नंबर होता है? होल नंबर होता है। क्लियर इतनी बातें? Whole number such as 0 1 2 3 4 so on infinity, these number lies on the right side. वो कहाँ पे लाई करेगा? Right side of the number line पे। और ये हमेशा क्या होंगे? पॉजिटिव होंगे। हमेशा क्या होंगे? पॉजिटिव होंगे। नेचुरल नंबर, ध्यान से समझिएगा, नेचुरल नंबर और होल नंबर ये दोनों, अब नेचुरल का मतलब एन से रिप्रेजेंट करते हैं, होल को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। रिप्रेजेंटेशन हमने पहले ही बता दिया। तो नेचुरल नंबर जो है, नेचुरल नंबर का आपका स्मॉलेस्ट नंबर 1 है, होल नंबर का स्मॉलेस्ट पॉइंट 0 है। नेचुरल नंबर भी हमेशा नंबर लाइन पे राइट साइड में रिप्रेजेंट होता है, ठीक है, और होल नंबर भी कहाँ रिप्रेजेंट होता है? राइट साइड में ही रिप्रेजेंट होता है। नेचुरल नंबर भी हमेशा क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं, और होल नंबर भी हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है। इतनी बातें क्लियर हुई? Natural number, whole number, done. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। अगला टॉपिक हमारा क्या है? इंटीजर। अगला टॉपिक हमारा क्या है? इंटीजर। इंटीजर क्या होता है? इंटीजर हमारा जो है, इंटीजर क्या है? Integer are whole number. Integer क्या है? Are the whole number which can be positive, negative और जीरो। इंटीजर क्या होते हैं? होल नंबर होते हैं जो कि पॉजिटिव भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं और जीरो भी होता है। ठीक है, अब देखो जीरो को और में क्यों नहीं, क्योंकि zero neither positive nor negative. Zero ना तो पॉजिटिव होता है ना ही नेगेटिव होता है। इंटीजर नंबर क्या होता है? एक होल नंबर होता है जिसकी शुरुआत कहां से होती है? जीरो से होती है। ये पॉजिटिव डायरेक्शन में भी मूव करता है और नेगेटिव डायरेक्शन में भी मूव करता है। ठीक है, that means ये पॉजिटिव भी होंगे नेगेटिव भी होंगे। अगर इसके आधार पे देखा जाए तो कौन कौन से इंटीजर पॉजिटिव इंटीजर होते हैं, नेगेटिव इंटीजर, दो टाइप होते हैं इनके। कौन कौन से? Positive integer. यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे अगर हम स्मॉलेस्ट नंबर की बात कर लें, किसकी बात करें? स्मॉलेस्ट नंबर की बात करें, यहाँ पे स्मॉलेस्ट नंबर को भी आप डिफाइन नहीं कर सकते।
स्मॉलेस्ट नंबर को ही डिफाइन नहीं। आप सोचो क्यों, बहुत सारे लोगों के दिमाग में तुरंत फटाक से आएगा क्या सर स्मॉलेस्ट नंबर तो जीरो है, स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, सबसे छोटा नंबर जीरो। नहीं, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो जीरो से भी छोटा नंबर कौन है, -1 है। -1 से छोटा नंबर कौन है, -2, -2 से कौन, -3, -3 से कौन, -4। इस तरह से ये भी किधर मूव करता है, इन्फिनाइट की तरफ मूव करता है। That means minus infinity की तरफ जा रहा है। किसकी तरफ जा रहा है, माइनस इन्फिनिटी की तरफ जा रहा है। तो इंटीजर नंबर में हम स्मॉलेस्ट इंटीजर नंबर को नहीं ऑब्जर्व कर सकते हैं, स्मॉलेस्ट इंटीजर नंबर को भी हम यहाँ पे ऑब्जर्व नहीं कर सकते। और अगर हम लार्जेस्ट की बात करें तो उनको भी हम ऑब्जर्व नहीं कर सकते, क्योंकि जीरो के बाद 1 2 3 4 सो ऑन इन्फिनाइट तक ये भी जाएगा। That means negative integer की वजह से हम इसके स्मॉलेस्ट नंबर को नहीं ऑब्जर्व कर सकते, और पॉजिटिव इंटीजर होने की वजह से इसके हम हाईएस्ट लार्जेस्ट नंबर को ऑब्जर्व नहीं कर सकते। सबसे बड़ी बात ये क्या है, जीरो ना तो पॉजिटिव है और ना ही निगेटिव होता है। जीरो क्या होता है, ना ही पॉजिटिव होता है ना ही निगेटिव होता है। क्लियर है इतनी बात है, zero is neither positive nor negative. अगर हम बात करें पॉजिटिव इंटीजर की, बात करें किसकी, पॉजिटिव इंटीजर की, पॉजिटिव इंटीजर की, पॉजिटिव इंटीजर में कौन कौन आएगा, 1 2 3 4 5 सो ऑन। और अगर हम निगेटिव इंटीजर की बात करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, निगेटिव इंटीजर। निगेटिव इंटीजर में कौन आएगा, -1, -2, -3 सो ऑन। बट यहां पे एक बात और है, zero is neither positive और नॉर निगेटिव। जीरो ना तो पॉजिटिव होता है ना ही निगेटिव होता है। जीरो क्या होता है, ना ही पॉजिटिव बनता है ना ही कभी निगेटिव होता है। बट यहां पे बात आती है, क्वेश्चन आता है कि अगर जीरो ना तो पॉजिटिव है ना ही निगेटिव है, ना पॉजिटिव की लिस्ट में आएगा ना निगेटिव की लिस्ट में आएगा, तो हम इसका यूटिलाइजेशन कैसे करेंगे, इसका यूज कैसे करते हैं। तो हमारे पास दो और पॉइंट जनरेट होते हैं। पहला पॉइंट हमारा बनता है नॉन निगेटिव, नॉन निगेटिव। दूसरा होता है नॉन पॉजिटिव, नॉन पॉजिटिव। दो नंबर हमारे पास है, कौन सा, नॉन निगेटिव और नॉन पॉजिटिव। अब ध्यान से समझिएगा, नॉन निगेटिव और नॉन पॉजिटिव ये जो दो नंबर हमको मिल रहे हैं इनके अंडर में कौन कौन से। नॉन निगेटिव का मतलब क्या हुआ, जो निगेटिव ना हो, that means positive.
That means positive. यही तो होता है ना कि नॉन नेगेटिव का मतलब जो पॉजिटिव हो, बट यहाँ पे सिचुएशन क्या है, जीरो भी यहाँ इन्वॉल्व हो जाएगा, 0 1 2 3 सो ऑन। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जीरो सर अभी बोल रहे थे ना तो निगेटिव होता है ना ही पॉजिटिव होता है, तो नॉन निगेटिव के अंडर में कैसे आ गया? नॉन निगेटिव का मतलब तो जो निगेटिव नहीं है, जो निगेटिव नहीं है इसका मतलब वो क्या है, पॉजिटिव है। लेकिन जरूरी तो नहीं है जो निगेटिव नहीं हो पॉजिटिव ही हो, वो न्यूट्रल भी तो हो सकता है। अब एक एग्जांपल से समझिएगा। Suppose that in non negative की कंडीशन में है, सपोज that आपके पास 100 रुपए थे या आपके पास बहुत सारा कुछ था, एवरीथिंग, एक नॉर्मल लाइफ के लिए जितनी चीजें होती सब कुछ था, एवरीथिंग हम लिख देते हैं, एवरीथिंग आपके पास सब था। किसी कारणवश आप धीरे धीरे लॉस करते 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 आपने सब कुछ खो दिया, बट एक चीज यहाँ पे रिमेन रह गई, आपने इन सारी चीजों के बारे में कभी किसी को भनक नहीं लगने दिया, किसी को मालूम नहीं चलने दिया। That means अगर आप एक अच्छे रिस्पेक्टेड पर्सन हो, अगर आप एक अच्छे रिस्पेक्टेड पर्सन थे और आपने इंटरनल रूप से सब कुछ अपना लॉस कर दिया बट किसी को मालूम नहीं चलने दिया, that means आप प्रेजेंट टाइम में कहां पे खड़े हो, ऐसी सिचुएशन आ गई कि आपके पास कुछ भी नहीं बचा है इंटरनल तौर पे, जीरो, ठीक है। बट लोगों की नजर में आप अभी भी वही हैं, लोगों की नजर में अभी भी आप क्या हैं, वही हैं। That means आपके पास 10,000 रुपए थे, आपके पास कितने थे, 10,000 रुपए थे, आप सब कुछ गंवाते गंवाते मतलब लॉस करते करते कहाँ पहुंच गए, जीरो पे पहुंच गए, बट किसी को ये पता नहीं लगने दिया। तो सामने वाला तो आपको क्या जा रहा है, आपके पास कितने हैं, 10,000 है, बस आप रिजल्ट में कहाँ पे हो, जीरो पे हो। ये क्या है, पॉजिटिव है, और आप अभी भी नॉन निगेटिव हैं, अभी भी क्या है, नॉन निगेटिव है, बट कहाँ पहुंच गए हैं, जीरो पे पहुंच गए हैं। तो ऐसी सिचुएशन जो होती है नॉन निगेटिव, मतलब जो निगेटिव नहीं है, तो भाई सिंपल सी बात है, जीरो ना तो पॉजिटिव है ना निगेटिव। अगर हम निगेटिव नहीं है की बात करेंगे तब भी जीरो आएगा, पॉजिटिव नहीं है तब भी जीरो आएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, -1 -2 -3 सो ऑन, मीन्स क्या हुआ, नॉन निगेटिव में भी जीरो इन्वॉल्व होता है और नॉन पॉजिटिव में भी जीरो इन्वॉल्व होता है। क्लियर है? पॉजिटिव निगेटिव और नॉन निगेटिव और नॉन पॉजिटिव समझ में आया। पॉजिटिव में सिर्फ 1 2 3 4 आते हैं, नेगेटिव इंटीजर में -1 -2 -3 ये सभी के सभी आते हैं। जीरो ना तो पॉजिटिव होता है और ना ही नेगेटिव होता है। क्लियर है? नॉन नेगेटिव इंटीजर में नॉन नेगेटिव नंबर्स जो है, नॉन नेगेटिव के अंदर में जीरो से स्टार्टिंग होती है, 0 1 2 3 4 सो 1 आएगा। नॉन पॉजिटिव में 0 -1 -2 -3 सो 1 आएगा। इतनी बातें समझ में आई।
इंटीजर आपको समझ में आया? जो भी चीजें आपको नहीं समझ में आती हैं उसको आप फ्रीली पूछ सकते हो, चाहे कमेंट बॉक्स में या फिर आप डायरेक्ट SMS कर सकते हो 9696726252 पर। डायरेक्ट आप यहाँ पे contact कर सकते हो व्हाट्सएप के थ्रू। यहाँ पे जो भी आपकी क्वेरी है आप यहाँ पे पुटअप कर सकते हो। ठीक है, ये चीजें क्लियर है, डन। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं हम, रेशनल नंबर। किसकी बात करनी है हमको? Rational number. अब देखो रेशनल नंबर क्या होता है? A number which can be represented in the form of P upon Q, जिसको हम किसके फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं? P upon Q के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, is called rational number. उसको हम क्या बोलते हैं? रेशनल नंबर बोलते हैं। वेयर, जहां पे P and Q are integer, P और Q दोनों क्या होने चाहिए? इंटीजर होने चाहिए। मतलब P और Q दोनों किस में बिलोंग होने चाहिए? Z में बिलोंग होने चाहिए। दोनों किसके एलिमेंट होने चाहिए? मतलब ये चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, इन दोनों में से कुछ भी हो, बट कहाँ होना चाहिए? इंटीजर एलिमेंट होना चाहिए। साथ में शर्त है कि Q does not equal to 0। मतलब क्या हुआ? डिनोमिनेटर जो होता है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। डिनोमिनेटर कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। P अपान Q का मतलब हुआ एक टाइप का क्या है, इसको भिन्न लिखना, फ्रैक्शन लिख रहे हैं ना, फ्रैक्शन किसके फॉर्म में है? फ्रैक्शन के फॉर्म में है। बट फ्रैक्शन में कोई इस तरह की कोई बाउंड्री नहीं है, बट रेशनल नंबर के लिए बाउंड्री है कि Q does not equal to 0 होना चाहिए, Q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब ध्यान से समझो, यहाँ पे हमने एक फिगर दिख रहा होगा आपको, रेशनल नंबर लिखा है। रेशनल नंबर में यहाँ पे 4/8 लिखा है, यहाँ पे 0.5 लिखा है, 0.33 लिखा है, 0.41 बार लिखा है। ठीक है, इधर 0.75, इधर 0.1, 0.48 और -4/6 लिखा है। ये सभी नंबर रेशनल नंबर है। अब आप सोच रहे होंगे कि 4/8 तो चलो समझ में आ रहा है रेशनल नंबर है, बट -0.5 रेशनल नंबर कैसे बोला जा रहा है? रेशनल नंबर के अंडर में एक चीज आपको यहां से और बता दें, बहरहाल इसको पहले पढ़ लेते हैं तब आगे डिस्कस करते हैं। हम यहाँ पे बात कर रहे थे 0.5 को हम रेशनल कैसे बोल रहे हैं। जैसे अभी माइनस को छोड़ देते हैं, थोड़ी देर से 0.5 को लिखते हैं। तो 0.5 बेसिकली होता क्या, 0. बेसिकली होता क्या है, जैसे हमने लिख दिया 1/2, 1/2 को 0.5 लिख सकते हैं। मतलब जो भी 1/2 के इक्विवेलेंट होगा, जो भी फ्रैक्शन, जो भी नंबर 1/2 के इक्विवेलेंट होगा वो किसको किसके फॉर्म में लिखा जा सकता है, 0.5 लिखा जा सकता है।
क्यों? क्योंकि डेसिमल के फॉर्म में है। That means इसका मतलब क्या हुआ, रेशनल अपने साथ डेसिमल को लेकर चलता है। रेशनल अपने साथ किसको लेकर चलता है? डेसिमल को लेकर चलता है, डेसिमल नंबर को लेकर चलता है। अब डेसिमल नंबर को अगर लेके चलता है, इसके साथ बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हो जाती है। जैसे अब हम डिस्कस करते हैं कि रेशनल नंबर अगर डेसिमल को लेकर चलता है, rational number p upon q का फॉर्मेट है, q does not equal to 0 होना चाहिए, p and q किस में होना चाहिए? इंटीजर नंबर में होना चाहिए। किस में होना चाहिए? इंटीजर नंबर में, इंटीजर नंबर। अब बोला गया कि ये डेसिमल को भी अपने साथ कंटेन करता है। क्या मिल गया? डेसिमल को अपने साथ कंटेन करता है। अब डेसिमल के साथ कंटेन करता है तो सबसे पहली कंडीशन, हम इनको सिर्फ इसी शर्त के अकॉर्डिंग हम रेशनल बोलते जाएंगे हमेशा। क्या हमने देखा कि वहां पे 0.33 भी इन्वॉल्व था, सो वन। हमने देखा 0.41 बार इन्वॉल्व था, फिर देखा 0.5 इन्वॉल्व था, -4/8 इन्वॉल्व था, 4/8 इन्वॉल्व था। इस तरह के बहुत सारे नंबर देखने को मिल रहे हैं। क्या ये सभी के सभी रेशनल हैं? सभी के सभी रेशनल है। अब देखा जाए तो रेशनल तो ये भी है, 1/3 के फॉर्मेट में लिखा जा सकता है, 0.4141 ये भी किसी ना किसी फ्रैक्शन के फॉर्मेट में लिखा जाएगा। बट इसकी कुछ शर्तें हैं रेशनल होने के लिए। पहली कंडीशन क्या है? सपोज that, एक तो शर्त यही है सबसे पहली को भिन्न के फॉर्म में, किसके फॉर्म में हो? फ्रैक्शन के फॉर्मेट में हो। शर्त के साथ q does not equal to 0, fraction में हो, q does not equal to 0 की सिचुएशन पे। दूसरी कंडीशन है, अगर बाय the way ये फ्रैक्शन डेसिमल की तरफ मूव करता है तब भी हम इसको क्या बोलेंगे? रेशनल नंबर ही बोलेंगे। अब डेसिमल में जब मूव करेगा, डेसिमल में मूव करेगा, डेसिमल की कई सिचुएशन होती हैं। डेसिमल की अगर हम पहली सिचुएशन की बात करें तो डेसिमल के बाद कंप्लीटली डिवाइड हो जाना, डेसिमल के बाद क्या हो जाए? कंप्लीटली डिवाइड हो जाए, या आफ्टर डेसिमल क्या हो जाए, रिड्यूस, जिसको हम बोलते हैं रिड्यूसेबल नंबर, ठीक है, रिड्यूस हो जाए। दूसरी सिचुएशन, डेसिमल के बाद रिड्यूस ही ना हो, डेसिमल के बाद रिड्यूस ना हो बट सेम नंबर का रिपीटेशन हो जाए, ठीक है। तीसरी कंडीशन क्या होती है, डेसिमल के बाद कोई नंबर हो जो पेयर में क्या हो जाए, रिपीट हो जाए। जैसे 41 बार का मतलब होता है 0.414141, ये जरूरी नहीं दो ही के फॉर्म में, 2 3 4 के ग्रुप में भी हो सकता है। अगली कंडीशन क्या हो, 0.2372942 सो ऑन, इस तरह से, मतलब वो ना तो रिपीटिंग हो ना ही पेयर में रिपीटिंग हो, ना टर्मिनेटिंग हो। ऐसी सिचुएशन हो ना तो वो क्या हो, टर्मिनेटिंग हो, ना ही सिंगल डिजिट रिपीटिंग हो, ना ही वो क्या पेयर में रिपीटिंग हो रहा हो। ऐसी मतलब अगर डेसिमल इन्वॉल्व हो रेशनल में तो ये चार कैटेगरी हो सकती है। ये क्या हो सकती है, चार कैटेगरी हो सकती है। और इसी के बिहाफ पे हमने रेशनल को दो पार्ट में बांटा। यहां तक के पार्ट को हम रेशनल बोलते हैं और इस पार्ट को हम क्या बोल देते हैं, इरेशनल बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, इरेशनल बोल देते हैं। क्या बोलते हैं, इरेशनल। इसी पे चलो थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, इरेशनल किस क्यों बोलते हैं और रेशनल कब बोलते हैं। देखिए जैसे हमने लिखा 2/4, 2/4 का मतलब 1/2 और 1/2 का मतलब 0.5। That means ये नंबर क्या हुआ, रेशनल नंबर हुआ। रेशनल को क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कौन सा नंबर हुआ, रेशनल नंबर हुआ। क्यों? क्योंकि आफ्टर डेसिमल ये क्या हो गया, टर्मिनेट हो गया, या रिड्यूस हो गया, या टर्मिनेट हो गया। दूसरी कंडीशन हमने लिखा 1/3, इसको लिख सकते हैं 0.33333 समान। इस तरह के भी जो नंबर होंगे, मतलब क्या कि जब हम उनको रिड्यूस करने का प्रयास करें, जब उनको पूरा का पूरा रिड्यूस करने का प्रयास करें तो रिड्यूस ना होकर डेसिमल के बाद वो नंबर क्या हो जाए, रिपीटिंग हो जाए, एक ही डिजिट क्या हो जाए, रिपीटिंग हो जाए। तो ऐसी सिचुएशन में भी नंबर कौन सा नंबर होता है, रेशनल नंबर होता है। कौन सा नंबर होता है, रेशनल नंबर। तीसरी सिचुएशन, सपोज that कोई ऐसा नंबर मिले जिसका डेसिमल के बाद, जैसे 41 41 41 हमने लिया था, इस तरह से इसको हम लिखते हैं 0.41 बार लिखते हैं। बार जितने नंबर पे लगा होता है वो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है। That means यहाँ पे देखो हम पेयर पेयर में रिपीटिंग हो रहा है, जरूरी नहीं कि दो के ही पेयर में, ऐसा भी 2 3 5 2 3 5 2 3 5, मतलब अगर इसको हम लिखेंगे शॉर्ट में 0.235 बार, तीनों पे बार लग जाएगा। That means ये बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो ऐसे भी जो नंबर हमको मिलने वाले हैं, इस तरह के भी जो नंबर मिलेंगे वो भी कौन से नंबर होंगे, रेशनल नंबर होंगे। वो भी नंबर कौन से होंगे, रेशनल नंबर। क्या क्या सीखा आपने, अगर कोई नंबर कंप्लीटली रिड्यूसिबल है तो वो भी क्या हो जाएगा, rational number. After decimal single digit repeating हो जाए तब भी रेशनल नंबर, या पेयर में रिपीटिंग हो जाए तब भी रेशनल नंबर। अब एक सवाल और बनता है यहाँ पे, कोई पूछे सर जैसे हमने लिखा 2, क्या 2 हमारा रेशनल नंबर होगा? क्योंकि इसके पास तो डिनोमिनेटर है नहीं है, और शर्त हमारे पास क्या है, p अपान q के फॉर्मेट में होना चाहिए। अब ध्यान से समझो, जो भी जितने भी नंबर्स हैं 2 3 4 5 6 जितने भी हैं, सब के सब क्या है, रेशनल नंबर है। क्यों है? अगर हम इनको लिख दें 2/1, 3/1, 4/1। तो ध्यान से देखो ये फ्रैक्शन में बन गए कि नहीं बन गए, ये सब फ्रैक्शन में बन गए। और जब फ्रैक्शन में बन गए तो शर्त भी q does not equal to 0 हो गई, और p और q दोनों इंटीजर नंबर है कि नहीं है, है ना, दोनों इंटीजर नंबर हो गए, q does not equal to 0 हो गया। तो इस सिचुएशन में जितने भी नंबर्स आपके, that means जो आपके नेचुरल नंबर हैं और जो आपका होल नंबर है, जो आपका होल नंबर है और जो आपके इंटीजर नंबर है, जो आपके इंटीजर्स हैं, ये तीन के तीनों जितने भी नंबर है सब कौन से नंबर हो जाएंगे, रेशनल नंबर हो जाएंगे। कौन से नंबर हो जाएंगे, रेशनल नंबर हो जाएंगे। ये सभी के सभी क्या हो जाएंगे, रेशनल नंबर हो जाएंगे। डन, बातें समझ में आ रही है। तो रेशनल नंबर क्या होते हैं, किस तरह से हम उनको पहचानेंगे, हमारे क्या हो गए, रेशनल नंबर हो जाते हैं। डन है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट टॉपिक पे।